साल 2020 में कोरोना ने पूरी दुनिया को तबाह करने की स्थिति में ला दिया था। लोगों की जान खतरे में पड़ गई थी। इसे ध्यान में रखते हुए कोरोना से बचने के लिए वैक्सीन का इंतजाम किया गया। उन्हीं वैक्सीन की कंपनियों में से एक कंपनी AstraZeneca भी थी। AstraZeneca जिसने कोविशील्ड नाम की कोरोना वैक्सीन को बनाया था। अब इसी कंपनी ने खुद ही मान लिया है कि उसके द्वारा बनाए गए वैक्सीन से लोगों को कुछ sideeffects हो सकते हैं। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the nagari news. दरअसल हाल ही में खबर आई कि कोविशील्ड से ब्लड क्लोटिंग होने की संभावना है और इस खबर के बाद हर वो शख्स जिसने कोविशील्ड वैक्सीन लगवाया था वो चिंता में आ गया। लेकिन अब जब वैक्सीन बनाने वाली कंपनी ने खुद ही कबूल कर लिया है कि कोविशील्ड से ब्लड क्लोटिंग होने की संभावना है, तो जिस किसी ने भी ये वैक्सीन लगवाया था उसकी टेंशन मजीद बढ़ गई है। कंपनी ने कहा कि इससे खून के थक्के जमने यानी ब्लड क्लोटिंग हो सकती है। कंपनी ने यह भी कहा कि टीका लगवाने के बाद इंजेक्शन लगाने वाली जगह पर सूजन या लाल होना, बुखार आना, उल्टी या लूज मोशन होना, हाथ पैर में दर्द या तेज बुखार, गले में खराश, नाक बहना, खांसी या कपकपी जैसे लक्षण भी आ सकते हैं। मंगलवार को कंपनी ने ऐलान किया कि वो अपनी कोविड-19 वैक्सीन कोविशील्ड को दुनिया भर से वापस ले रही है। कंपनी का यह फैसला वैक्सीन को लेकर चल रहे विवाद के कुछ दिनों बाद ही आया है। कोविशील्ड को लेकर बवाल है कि इससे sideeffects हो सकते हैं, जिसे थ्रोम्बोसिस विद थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम कहते हैं। ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें प्लेटलेट काउंट कम हो जाते हैं और ब्लड क्लोट यानी खून के थक्के जम जाते हैं। कंपनी ने पहले कोर्ट में दस्तावेजों में ये स्वीकार किया था कि उसकी वैक्सीन से खून के थक्के जमने और प्लेटलेट्स कम होने जैसे sideeffects हो सकते हैं। खैर, बाजार में उपलब्ध मुख्तलिफ कोरोना वैक्सीन लगवाने के बाद शुरू से कई sideeffects देखने को मिल रहे हैं। Centre for disease control and prevention के मुताबिक कोरोना का टीका लगवाने के बाद अब तक ये 5 गंभीर sideeffects देखने को मिले हैं। तमाम ऐसी और खबरों के लिए देखते रहे the Nagari news.